नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the world news के एक और नए एपिसोड में। तो दोस्तों, आज की जो न्यूज़ मैं आपको बताने जा रहा हूं उससे आपको हमारी सेना पर गर्व महसूस होगा और यकीन मानिए हमारे जवानों के शौर्य के चर्चे आज पूरे विश्व में हो रहे हैं। तो चलिए और समय ना लेते हुए आपको ये लेटेस्ट न्यूज़ बताता हूँ। दोस्तों, ये खबर हमारे arunachalpradesh से निकलकर सामने आ रही है कि LAC के पास चीनी सेना के 300 जवानों की घुसपैठ को हमारे सेना के जवानों ने नाकाम कर दिया है और बताया ये जा रहा है कि चाइनीज आर्मी के 300 सैनिक फुल्ली प्रिपेयर होकर हमारे सीमा में घुसपैठ कर रहे थे, पर उनको इसकी उम्मीद नहीं थी कि हमारे भारतीय सेना के जवान भी उनका स्वागत करने के लिए तैयार बैठे थे। आप अपने स्क्रीन पर देखिए कि ये घुसपैठ हमारे LAC पर हुई है, जो कि arunachalpradesh के tawang सेक्टर में है। और हमारे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये बात कंफर्म की है कि 9 दिसंबर को भारतीय सेना और चाइनीज आर्मी के बीच में झड़प हुई थी, जिसमें हमारे वीर सैनिकों ने चाइनीज आर्मी को मुंहतोड़ जवाब दिया है और चाइनीज आर्मी के सैनिकों को उल्टे पैर भागने पर मजबूर कर दिया। दोस्तों, हमारे कुछ वीर इस झड़प में घायल भी हुए हैं और उन्हें tawang सेक्टर से गुवाहाटी ट्रीटमेंट के लिए भेज दिया गया है। और इस इंसिडेंट के बाद दोनों सेनाओं को उस इलाके से डिसएंगेज करवाया गया और दोनों सेनाओं के मिलिट्री कमांडर्स ने इस इशू को डिस्कस करने के लिए एक बैठक भी की है। आप लोगों को 2020 का galwan इंसिडेंट याद होगा, जब चाइनीज आर्मी ने धोखे से हमारे जवानों पर हमला किया था और उसमें हमारे 20 सैनिक वीरगति को प्राप्त हुए थे। उस समय भी हमारे उन 20 वीरों ने चाइनीज आर्मी के छक्के छुड़ा दिए थे और china ने अपने मरे हुए सैनिकों की गिनती नहीं बताई थी। तो दोस्तों, आप लोगों के मन में ये सवाल तो जरूर आ रहा होगा कि चाइनीज आर्मी हर समय ये घुसपैठ की कोशिश क्यों करती है, जिसमें उन्हें हमेशा हमारे जवान गोलगप्पे खिलाकर वापस भेजते हैं। तो चलिए इस सवाल का जवाब भी मैं आपको इस वीडियो में देता हूँ। दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि इस वक्त पूरे चीन में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, क्योंकि china के आम लोगों को जीरो कोविड पॉलिसी के तहत उनके घरों में कैद करके रखा गया है और लोग इसके खिलाफ अलग-अलग तरीकों से प्रदर्शन कर रहे हैं। और लोगों का ध्यान इन सब से हटाने के लिए ही शी जिनपिंग अपने सेना को कभी भारत की सीमा में भेजकर गोलगप्पे खिलवाते हैं तो कभी ताइवान के आसपास युद्ध अभ्यास शुरू कर देते हैं, जिससे कि लोगों का ध्यान उनके कोविड मैनेजमेंट फेलियर से हटकर इन सारे इश्यूज में लग जाए। और दोस्तों, जहां तक मेरा अनुमान है, china आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर ताइवान के आसपास कुछ बड़ा करने की कोशिश कर सकता है। हालांकि भारतीय सेना हमारे देश के सुरक्षा में हमेशा तैयार बैठी है और china के ऐसे मिसएडवेंचर्स को एक बुरे सपने में तब्दील करने के लिए हमारे सैनिकों को भारतीय सरकार से खुली छूट मिली हुई है। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मेरी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि जैसे galwan इशू के बाद हमारे देश में बॉयकॉट china की मुहिम शुरू हुई थी, उस मुहिम को जारी रखते हुए हमेशा ये कोशिश करिए कि china से बनी हुई चीजें ना खरीदें और उन चीजों के दूसरे विकल्प या ऑप्शंस को ही सिलेक्ट करके अपने जरूरत को पूरा करें। और वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमारे वीर सैनिकों के लिए जय हिंद लिखना ना भूलें। और अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।